Dear student, we have to discuss about integrated curriculum. जब हम इंटीग्रेटेड करिकुलम की बात करते हैं तो हमने जहाँ थ्योरी प्रैक्टिस गैप को मिनिमाइज़ करने की कोशिश की तो उसमें जो एक रोल नज़र आया वो हमारा कम्युनिटी का रोल था कि जिस अंदाज में हम फ्यूचर सोसाइटी बनाना चाह रहे हैं, सस्टेनेबल सोसाइटी बना रहे हैं और उसके जो स्टैंडर्ड्स हमने डिफाइन किए हुए हैं, इसके पैरेलल जो हमारी प्रेजेंट सोसाइटी है उसके अंदर भी अगर हमें तब्दीलियां नज़र नहीं आती, उसके अंदर गैप अगर मिनिमम नहीं आता तो उसकी सस्टेनेबिलिटी एक इशू बन जाएगा और ये हमारे लिए एक चेंज बहुत बड़ा चैलेंज है इस चेंज की वजह से। अब हम देखें कि हमारे पास बड़ी रैपिड चेंज आ रही है, सोशल चेंज भी आ रही है, इकोनॉमिक भी आ रही है, टेक्नोलॉजिकल आ रही है, इन्वायरमेंटल चेंज आ रही है। अब ये चार किस्म की चेंज जो है ना हमारे अंदर आ रही एट ए टाइम और ये आहिस्ता आहिस्ता चेंज आ रही है। अब देखिए वक्त के साथ साथ जो हमारी स्किल्स हैं, जो हमारी क्रिटिकल थिंकिंग है, वो चेंज होनी शुरू हो गई है। हमने इससे पहले भी बात की थी कि हमारी जो फ्यूचर स्किल्स हैं वो टेक्नोलॉजी के साथ रिलेटेड हैं कि आज से पाँच साल बाद टेक्नोलॉजी कितनी एडवांस होगी, हमें उसके लिए कितनी स्किल्स चाहिए, कितनी स्किल्स हम डेवलप कर देंगे और कितनी हम उसके अंदर एक ऐसा डेवलपमेंटल फैक्टर डाल देंगे क्रिटिकल थिंकिंग का कि वो आगे आने वाले वक्तों में छोटी छोटी ट्रेनिंग्स के ज़रिए उसके अंदर वो चीज़ें इनकलकेट होना शुरू हो जाएंगी। अब देखिए हमारे पास जब हम बात करते हैं ना टेक्नोलॉजिकल चेंज की, पार्टिकुलरली हम फोकस कर रहे हैं, तो टेक्नोलॉजिकल चेंज जो है वो हमारी जो स्किल्स नीडेड है उसके साथ डायरेक्ट रिलेटेड है। हमारा जो बिहेवियर है वो हमारे सोशल पैराडाइम के साथ रिलेटेड है। आज हम मुमकिन है, ये पॉसिबिलिटी है, जो आज हम बच्चे को पढ़ा रहे हैं, आज से पाँच साल से लेकर दस साल के पीरियड में मैं बात करना चाहूँगा, एस्टिमेटेड है, मैं एग्जांपल के तौर पे बात कर रहा हूँ, तो जो हमने आज स्किल्स दी है दस साल बाद उसकी ज़रूरत ही ना रहे। दस साल बाद जो उसको स्किल्स चाहिए वो आज हमारे पास है ही नहीं, because of the technological change.
अब देखें, ये जो टेक्नोलॉजिकल चेंज आ रही है और इतनी तेज़ी से हमारे पास आ रही है, हमने इसको भी इंटीग्रेट करना है, ना तो सिर्फ प्रेजेंट के साथ, फ्यूचर के साथ भी। देखिए, पहले हम इंटीग्रेट कर रहे थे प्रेजेंट के साथ कि आज का जो हमारा बच्चा है उसकी स्किल्स, आज का जो हमारा बच्चा है उसके बिहेवियर्स, और जो इस वक्त एग्जिस्टिंग सोसाइटी है, जो कम्युनिटी है, उसकी स्किल्स और बिहेवियर, इनके दरमियान जो गैप है, हम उसके ऊपर बात कर रहे थे। अब हम बात कर रहे हैं फ्यूचर की बात कर रहे हैं कि जो स्किल्स आज हम कर रहे हैं, जो हमारी एजुकेशनल एफर्ट्स हो रही हैं बच्चे के अंदर डेवलप करने के लिए, क्या वो हमारी फ्यूचर नीड्स को कैटर करती हैं या नहीं करती, और वो कैसे कैटर करेंगी? वो इस तरीके से कैटर करेंगी कि अगर हम फोरसी करें कि आने वाले वक्तों में जो मेरा फील्ड है, चाहे वो इंजीनियरिंग का है, मेडिकल का है, बिजनेस का है, टीचिंग का है, इसमें जो यंग लोग हैं इनको कौन कौन सी कॉम्पिटेंसीज हैं जो इनको चाहिए। अगर हम उसको फोरसी करेंगे तो हमारा करिकुलम इंटीग्रेट होगा, हमारा करिकुलम इंटीग्रेट होगा तो वो जो चीज़ें हमारे पास होंगी, जो हम कोलैबोरेट करेंगे, उसके मुताबिक उसकी जो लर्निंग होगी वो इफ़ेक्टिव होगी। अब देखें, लर्निंग की बात जब हम करते हैं तो हम सारी लर्निंग हो रही है, बिहेवियर की हो रही है वो सोसाइटी के साथ रिलेटेड है, आपकी स्किल्स की हो रही है वो टेक्नोलॉजी के साथ रिलेटेड है, उसके बाद आपके एनवायरनमेंट की हो रही है, आपकी इकोनॉमिक की हो रही है। तो ये इंटरलिंक चीज़ें हैं। यहाँ पे जो हमारे पास यूँ समझ लें कि एजुकेशन फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो है वो एक बतौर कैटलिस्ट के रोल प्ले कर सकता है इन्वायरमेंटल और एजुकेशन रिफॉर्म में। और वो कैसे रोल प्ले कर सकता है? जब हम इंटीग्रेटेड करिकुलम होगा। इंटीग्रेटेड करिकुलम के अंदर क्या होगा कि उसने प्रेजेंट को भी एड्रेस करना है और फ्यूचर को भी एड्रेस करना है। अब ये जितने भी हमारे चैलेंजेस हैं जो प्रेजेंट के साथ हैं, उनके अंदर जो इम्पोर्टेंट फैक्टर है वो सस्टेनेबिलिटी का है, सस्टेन करने के लिए। जो फ्यूचर के साथ हैं वो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है, और टेक्नोलॉजी के अंदर जो हमारे पास मेन फैक्टर है वो हमारे पास फैक्टर ये है कि हमने जो स्किल्स उसको नीडेड है क्या उसको हमने इंटीग्रेट कर दिया है या नहीं किया।
तो उसका मतलब है कि हमारे इंटीग्रेटेड करिकुलम के अंदर हमने ना सिर्फ प्रेजेंट को लेके चलना है कि उसके दरमियान जो गैप है उसको मिनिमम करना है, बल्कि जो हमारे पास्ट में हमारे आने वाले जो इकोनॉमिक हैं, टेक्नोलॉजिकल हैं, जो सोशल हैं, इन्वायरमेंटल हैं, इन तमाम इश्यूज़ को भी हमने एड्रेस करते हुए उस गैप को भी मिनिमम करना है। जो आज चीज़ें दे रहे हैं, ऐसा ना हो कि दस साल बाद वो बच्चा कहे कि मैंने जो सीखा है मुझे तो आज उसका कोई फ़ायदा ही नहीं है, बल्कि वो एक बेस प्रोवाइड करें उसकी फर्दर लर्निंग के लिए।